Hello friends, welcome back to my channel Gupshup with Ishi. आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही पॉपुलर और एक सिंपल सा रेसिपी दिखाने वाली हूँ और वो है खास्ता Nimki. तो रेसिपी को स्टार्ट करते हुए यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आ, मैदा लिया है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने यहाँ पे अजवाइन डाला, ये मंगरेला डाला मैंने, और स्वाद के अनुसार इस पर आप नमक डाल लें। और उसके बाद मैदे को सानने के लिए मैं यहाँ पर वाइट ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। मैदे को अच्छे तरीके से तब तक सानना है जब तक वो मुट्ठे में आ नहीं जाए, मीन्स हल्का हल्का ये डो बनना चालू हो जाए। उसके बाद हम इसमें पानी डाल करके इसका मीन्स मिश्रण बनाएंगे। आटा को मीन्स गूँथ लेना है। तो ये आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से धीरे धीरे आटे को अच्छे तरीके से मसलना है हमें। तो ये एक इस तरीके का डो बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पर अभी मैं इसका रोटियों के शेप में इसे पतला पतला बेल लूँगी। और जब बेलना हो जाएगा तो आप अपने स्वाद, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कट कर सकते हैं, आपको जैसा डिज़ाइन चाहिए। मैं इस तरीके से Nimki के शेप में कट कर रही हूँ। इस तरीके से मैं सारे निमकियों को आ, सेम तरीके से कट कर लूँगी, बेल करके उस फिर उस तरह से कट करके। तो ये आप देख सकते हैं मेरे Nimki कट करके रेडी हो चुके हैं। और दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई बिठा दिया है दूसरी तरफ गैस पे। कढ़ाई जब तक गरम हो रहा है, बिल्कुल अच्छे तरीके से गरम हो जाए, उसके बाद यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल डालती हूँ। और तेल अच्छे से गरम हो हुआ है या नहीं, इसलिए मैंने एक Nimki डाल करके चेक करने के लिए डाला है। जैसे ही मैंने देखा कि तेल अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है तो बाकी निमकियों को भी इस तरीके से धीरे धीरे आप डाल दें और गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। गैस के फ्लेम को आप स्टार्टिंग में थोड़ा हाई पे रखें, उसके बाद धीरे धीरे इस तरीके से मीडियम, मीडियम से लो इस तरीके से कर ले। और ये Nimki जो है आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा हमें जलाना नहीं है। तो ये बन करके रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है मेरा ये रेसिपी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।